हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं shanti joshi, आपका अपना YouTube channel gardening with shanti joshi में आपका स्वागत करती हूँ दोस्तों। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत एक यूनिक plant लेके आई हूँ। और ये देखिए दोस्तों, ये जो plant है ये है Sea Hibiscus का plant है। इसे दोस्तों Hibiscus Tiliaceuseaceae के नाम से भी लोग जानते हैं और इसे कई नामों से पुकारा जाता है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद plant है और ये समुद्र के किनारे, खारे पानी में, दलदली मिट्टी में सब जगह ये plant हो जाता है। बहुत हार्डी plant है दोस्तों, बहुत खूबसूरत और परमानेंट फ्लावरिंग करने वाला ये plant है। देखिए दोस्तों, अगर आपने एक बार अपने गार्डन पर लगा लिया है दोस्तों, ये हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा और देखने में भी बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। अगर इसमें flower नहीं आए तब भी ये पत्तियाँ इसकी इतनी खूबसूरत हैं कि हमेशा आपके गार्डन की शोभा बढ़ाते रहेगा। इसमें भी कई वैरायटी आती है, इसमें एक वेरीगेटेड पत्तियों वाला भी आता है और मेरे पास देखिए एक ग्रीन पत्तियों वाला है। ये पत्तियाँ भी काफ़ी खूबसूरत दिखाई देती हैं, एकदम हार्ड शेप में है और चमकीली हैं, एकदम ग्रीन और चमकीली हैं और काफ़ी कलरफुल पत्तियाँ होने के कारण बहुत खूबसूरत दिखाई देता है ये plant. दोस्तों, जब जहाँ तक इसकी मिट्टी की बात करें, इसको वेल्डन मिट्टी चाहिए। वेल्डन मिट्टी में दोस्तों 30% आप गार्डन सॉइल, 40% आप सैंड और 30% इसमें कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी तैयार करें। फंगीसाइड के रूप में दोस्तों इसमें नीम की खली ही मिलाइए। तो देखिए दोस्तों, अगर आप इसे ज़मीन में लगाएंगे दोस्तों तो इसकी हाइट काफ़ी चली जाती है और अगर हम गमले में लगा रहे हैं दोस्तों तो 5-6 फीट इसकी हाइट हो जाती है। इसको बुशी बनाने के लिए दोस्तों समय समय पर इसकी कटिंग करते रहें और ये कटिंग से भी आसानी से लग जाता है। और इसमें पीले रंग के flower आते हैं जो देखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देते हैं। और जैसे गुड़हल में दोस्तों, ये गुड़हल की ही जाति का है, गुड़हल के ही का ही ये प्रजाति की ये plant है। तो गुड़हल में जैसे सुबह फूल खिलते हैं और शाम होते होते मुरझा जाते हैं, ऐसे ही इसमें भी गुड़हल की तरह ही सुबह फूल खिलते हैं और सुबह इसमें येलो कलर का फूल आता है और शाम होते होते हुए ऑरेंज कलर में, रेड कलर में बदल जाता है और शाम होते ही वो बंद हो जाता है। तो दोस्तों, ये अपने आप में एक खूबसूरत plant है, आयुर्वेदिक औषधियों से भरपूर ये plant है। ये एक बहुत ही फायदेमंद plant है दोस्तों।
ये एक समुद्र के किनारे या जंगलों में कहीं आपने देखा होगा। ये हर चीज़ में काम आने वाला है, इसकी हर चीज़ काम में आने वाली है। तो देखने में भी खूबसूरत है, ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में भी आप इसको लगा सकते हैं, सजावटी पौधे के रूप में, और इसको आप अपने फ़ायदे के लिए भी आप लगा सकते हैं। तो इसमें क्या-क्या फ़ायदा है इसको लगाने से, मैं आपको एक एक करके बताती हूँ दोस्तों। तो ये दोस्तों, ये इसे जब भी लगाएं आप इसे इंडोर भी रख सकते हैं, आउटडोर भी रख सकते हैं। इंडोर में जहाँ ऐसी जगह रखिए जहाँ पर ब्राइट सनलाइट आती हो या सुबह के तीन चार घंटे की धूप आती हो। तेज़ धूप में भी ये प्लांट नहीं हो पाएगा। जहाँ दिन भर की धूप आती है वहाँ ना रखें, ऐसी जगह पर रखें जहाँ छन का धूप आती हो, ब्राइट सनलाइट हो, ऐसी जगह पर इस प्लांट को रखें। तो देखिए दोस्तों, बहुत खूबसूरत प्लांट है। और दोस्तों पानी को, पानी भी इस प्लांट को चाहिए, परंतु पानी जब भी आप डालें तो इसको खारा पानी ज़्यादा पसंद है और हमारे इलाके में खारा पानी नहीं है, तो हम हल्का सा चुटकी भर नमक मिलाकर पानी इस प्लांट को डालें, जो इसको काफ़ी पसंद है। तो मिट्टी में खारापन आ जाएगा और प्लांट को बहुत अच्छा प्लांट के लिए मिट्टी खारीपन की तैयार हो जाएगी। और जब भी आप गुड़ाई करें, थोड़ा सा इसमें ऐसे मिट्टी और गोबर की खाद मिलाकर गुड़ाई करके इसमें डाल दें। ज़्यादा इसमें care की आवश्यकता नहीं है, बिना देखभाल के भी ये प्लांट हो जाता है, ज़्यादा care की आवश्यकता नहीं है। पर जब आप अन्य प्लांटों में भी आप कंपोस्ट डाल रहे हैं तो थोड़ी सी इसमें भी गुड़ाई करके आप डाल दीजिए। तो देखिए दोस्तों, कितना अच्छा प्लांट है। और ये दोस्तों इसकी पत्तियां हैं, छाल है, ये इसके फूल हैं, सब आयुर्वेद में मेडिसिन बनाने के काम आती है। ये अपने आप में एक आयुर्वेदिक औषधियों से भरपूर एक प्लांट है। और दोस्तों ये आयुर्वेद के साथ साथ ये अप, हमारे लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। ये अपने आप में एक रोज़गार उपलब्ध कराने वाला पौधा है। इसकी छाल है जिससे रस्सी बनाई जाती है और जिस इसकी जो लकड़ी है वो जलाने के काम आती है। इसकी जो लकड़ी है दोस्तों, इमारती लकड़ी है, इससे आप कोई भी चीज़ें सजावट की बना सकते हैं। तो ये अपने आप में भी एक बहुत ही फ़ायदेमंद प्लांट है। और इसकी जो पत्तियां हैं, फूल हैं और छाल है, इससे जो औषधि बनती है दोस्तों, जैसे बुखार है, अतिसार है, सांस की बीमारी है, फोड़े फुंसी है, तो उसके सारा आयुर्वेद में ये औषधि बनाने के काम आती है। वुडन में भी, वुडन Hibiscus भी इसको कहते हैं। ये इसकी लकड़ी बहुत सजावटी चीज़ों को बनाने के लिए, कपड़े तक इसके रेशे से तैयार होते हैं। तो ये अपने आप में बहुत ही फ़ायदेमंद प्लांट है। आप इसे जब भी लगाएं तो ऐसी जगह पर रखें जहां पर छन का धूप आती हो। और दोस्तों देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है।
इसकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत हैं और एकदम चमकीली सी है हार्ट शेप में, देखिए। और ये इसके जो flower होते हैं दोस्तों, उसमें से बीज तैयार होते हैं, तो आप इसे बीज से भी plant को लगा सकते हैं और इसे कटिंग से भी आप लगा सकते हैं दोस्तों। ये अपने आप में ही एक permanent plant है और फ्लावरिंग करने वाला बहुत खूबसूरत plant है। देखिए दोस्तों, कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और समय समय पर जब भी आप इसमें पानी डालें दोस्तों, तो स्प्रे के माध्यम से आप पानी डालें। स्प्रे के माध्यम से दोस्तों ये एकदम साफ़ सुथरा सा हो जाएगा। ये अपनी ओर चींटियों को और कीड़ों को आकर्षित करता है, तो इसमें आप स्प्रे के माध्यम से समय समय पर पानी डालें और नीम ऑयल का स्प्रे इस plant में करें। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.